हेलो एवरीवन, ग्रीटिंग्स डियर, कैसे हैं बच्चे आप सब? I hope you all is well. तो आपकी वर्कशीट है directorate of education GNCT of Delhi की वर्कशीट नंबर है आपकी ये इक्कीस। ये है बेटा आपकी सिक्स क्लास की इंग्लिश की वर्कशीट है। Name of the student and name of the class teacher का नाम लिखना है। ये वर्कशीट आपकी बीस तारीख नौवा महीना और दो हज़ार इक्कीस की। तो ये आपके चैप्टर टू से वर्कशीट ली गई है। How the dog found himself a new master, कि जब जो है उनका न्यू मास्टर कौन था। हाउ द डॉग फाउंड, जब डॉग ढूँढने चलते हैं तो उसका जो है न्यू मास्टर कौन है। तो इस पार्ट से ये वर्कशीट ली गई है बेटा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं हम कि help the dog reach his final master the man, यानी कि जो मैन का यानी कि मास्टर का जो है, हाँ, help the dog reach his final master की जो है डॉग की हेल्प करने के लिए उसका फाइनल मास्टर कौन था ढूंढ रहे हैं। Draw the best picture of the animals whom the dog met on the way. तो देखिए बेटा कौन कौन सा जो है मास्टर बना था बेटा। यहाँ पर हम जो है देखिए यहाँ पर डॉग है, उसके बाद लास्ट में कौन है, मैन है। तो बीच में कौन आया था बेटा, सबसे पहले कौन आया था, वुल्फ। तो आप वुल्फ की यहाँ पर जो है पिक्चर पेस्ट कर देंगे। इसके बाद कौन आया था बेटा, bear, B E A R bear. और इसके बाद कौन आया था, लॉयन। ठीक है, आप इनकी पिक्चर यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। आगे देखिए बेटा कि आगे क्या दिया गया है। आगे है कि होम I am, यानी कि मैं कौन हूँ, आइडेंटिफाई द स्पीकर, यानी कि ये लाइंस किसने कही थी, तो यहाँ पर बताना है कि there is a there is a bear out there and he might eat both of us, you and me. तो यहाँ पर जो है ये लाइनें किसने कही थी बेटा, वुल्फ ने कही थी या लॉयन ने कही थी? तो किसने कही थी यहाँ पर, वुल्फ ने। तो हम यहाँ पर लिख देंगे वुल्फ। ठीक है, इसके बाद it is the lion who rules the forest in these parts. तो ये किसने कही थी बेटा, कि ये कही थी बियर ने। किसने कही थी, बियर ने। तो हम यहाँ पर लिखेंगे B E A R bear. Would you like to be my master wolf, तो ये किसने कही थी बेटा, ये कही थी डॉग ने। ठीक है, कि would you like be my master, क्या तुम मेरा मास्टर बनना पसंद करोगे, वुल्फ भेड़िया। तो यहाँ पर ये लाइनें किसने कही थी, डॉग ने। हम यहाँ पर लिख देंगे डॉग। इसके बाद I smell a man coming this way, कि मुझे जो है ऐसे लग रहा है कि कोई आदमी इधर आ रहा है। ये लाइनें किसने कही थी बेटा, बियर ने या लॉयन ने? तो किसने कही थी, लॉयन ने। L I O N, L I O N. ठीक है, I want a master who is stronger than anyone on the earth. मैं जो है आई वांट अ मास्टर, मैं एक ऐसा मास्टर चाहता हूँ जो स्ट्रॉन्गर देन एनी वन, यानी कि जो है सभी से स्ट्रॉन्ग हो इस पृथ्वी पर। तो किसने कही थी बेटा ये लाइनें, ये कही थी डॉग ने, क्योंकि डॉग अपने लिए एक मास्टर चाह रहा था।
तो यहाँ पर जो है डॉग लिखेंगे हम, ठीक है बेटा। तो चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री क्या दिया गया है, match the following words with their meaning. तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले है fierce, F I E R C E, fierce. तो फिरिस का क्या होगा बेटा, यहाँ पर जो है वॉयलेंट, यहाँ पर, यहाँ पर एक लिख देंगे हम, ठीक है। इसके बाद बेटा क्लिफ, क्लिफ का क्या होगा बेटा, यहाँ पर जो है क्लिफ का यहाँ पर होगा ए स्टेप हाई रॉक। क्या होगा बेटा, ए स्टेप हाई रॉक, यहाँ पर ये, यहाँ पर हम टू लिख देंगे, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पर वॉन्डरिंग, वॉन्डरिंग क्या होता है बेटा, वॉन्डरिंग होता है टू वॉक स्लोली, ये थ्री नंबर पर हो जाएगा। इसके बाद देखिए डायरेक्ट, डायरेक्ट क्या होता है बेटा, to be brave enough to do something. तो ये हमारे जो है हम फोर से मैचिंग कर देंगे। तो इस तरह बच्चे हमारी होती है worksheet complete. I hope so आपको समझ में आ गई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you बेटा, thanks for watching.